बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए Ramadan Special में बहुत ही मज़ेदार और सिंपल से आलू पकौड़े की रेसिपी, जिसे हम बनाएंगे बगैर सोटे के। अगर आप चाहते हैं बिल्कुल बलून की तरह फूले हुए crispy aloo pakora बनाना, तो मेरी इस रेसिपी को आप लोग ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। इंशाल्लाह बेहतरीन बनेंगे आपके भी ये पकौड़े। और इसके साथ हम बनाएंगे मज़ेदार सी कैरी की चटनी। तो वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट कर लेते हैं इस मज़ेदार सी पकौड़े की रेसिपी। आलू के पकौड़े बनाने के लिए 250 ग्राम मतलब कि एक पाव आलू ले लिए हैं। दो मीडियम साइज़ के आलू हैं जबकि एक छोटे साइज़ का आलू ले लिया है मैंने। इसको हम पील ऑफ कर लेंगे और पील ऑफ कर लेने के बाद इसको हम वॉश कर लेंगे। तो सारे आलूओं को मैंने वॉश कर लिया है और अब हम इसको छुरी की मदद से काट लेंगे। तो आप चाहें तो स्लाइसर का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास कोई एक ऐसी छुरी हो जो कि बिल्कुल तेज़ हो, जिससे आप इस तरह से इसकी कतलियाँ काट सकें। तो ना तो बिल्कुल पतली हैं और ना ही मोटी हैं। तो देखें दरमियाने साइज़ की मैं इस तरह से इसको काट रही हूँ। इससे बहुत ही अच्छे आलू के पकौड़े बनेंगे। अगर आपके घर में स्लाइसर हो तो स्लाइसर का थोड़ा सा मोटा वाला जो पार्ट होता है ना, उससे भी आप इसको इस तरह से कट कर सकते हैं। तो देखिए मैंने इवनली इसको कट कर लिया है और इसको हम अच्छे तरीके से फिर दोबारा से वॉश कर लेंगे। अब बेसन का बैटर बनाएंगे हम। तो आलू के पकौड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पे बेसन को ऑलरेडी छाना हुआ है। तो मैं इसमें से ले रही हूँ तकरीबन थ्री फोर कप, एक कप से थोड़ा सा कम मैंने लिया है बेसन। अब बेसन आपका छना हुआ ना हो तो पहले इसको छान लीजिएगा ताकि इसमें कोई कचरा हो तो वो निकल सके। हमें एक स्मूथ सा बैटर बनाना है। तो यहाँ पे मैंने इसको बोल में निकाल लिया है। अब साथ ही हम इसको क्रिस्पी बनाने के लिए डालेंगे इसके अंदर चावल का आटा। तो चावल का आटा है मेरे पास जो कि मैं ले रही हूँ तकरीबन वन फोर्थ कप। ये थोड़ा सा हम भर के लेंगे। तो देखें इस तरह से आपने इसको भर के लेना है। इसको भी डाल देते हैं हम बेसन के अंदर। अब हम डालेंगे इसमें कुछ स्पाइसेस। तो सबसे पहले इसमें नमक जाएगा हस्बे ज़रूरत। इसी के साथ हम इसके अंदर शामिल कर देंगे हल्दी पाउडर जो कि डालेंगे हम हाफ़ टी स्पून। साबुत ज़ीरा जाएगा इसमें तकरीबन हाफ़ टी स्पून। इसी के साथ हम इसके अंदर डालेंगे पिसी हुई लाल मिर्च जो कि जाएगी वन फोर टी स्पून। अब इसमें साथ ही मैं शामिल कर रही हूँ कुटी हुई लाल मिर्च जो कि जाएगी हाफ़ टी स्पून। दिखने में भी बहुत ही अच्छे पकौड़े लगते हैं कुटी हुई लाल मिर्च डालने से। हींग डालेंगे हम वन फोर टी स्पून। अच्छा, मैंने हींग क्यों डाली है? हींग डालने से ये होता है कि डाइजेस्ट काफ़ी आसानी से हो जाते हैं पकौड़े और ऊपर से ये होता है कि गैस नहीं बनाते हैं। रमज़ान में डेली पकौड़े खाए जाते हैं तो अगर थोड़ी सी हींग डाल दी जाए तो डाइजेशन प्रॉब्लम में आसानी हो जाती है। अब थोड़ा थोड़ा करके मैं इसके अंदर पानी शामिल कर रही हूँ और इसका हमने एक स्मूथ सा बैटर बनाना है, ना तो बहुत ज़्यादा रनी हो और ना बहुत ज़्यादा थिक। तो देखें कंसिस्टेंसी कुछ अभी इस तरह की है। थोड़ा सा मैंने और पानी इस्तेमाल किया है इसमें। अब बैटर हमारा तैयार है। लास्ट में हम डालेंगे इसमें गरम तेल, जिससे बहुत ही फूले फूले पकौड़े बनेंगे, क्रिस्पी भी बनते हैं इससे पकौड़े। अब साथ ही डाल देंगे इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, जिससे बहुत ही खूबसूरत से लगेंगे ये पकौड़े। दिखने में फ्राई होने के बाद बहुत अच्छे लगते हैं। इसको डाल के बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब ये बैटर हमारा रेडी है, लेकिन मैंने इसमें थोड़ा सा डाला है येलो फूड कलर तकरीबन वन फोर टी स्पून। इसको डाल लेने के बाद बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही खूबसूरत से गोल्डन से कलर में ये पकौड़े बनेंगे इस तरह से। तो ये बैटर हमारा रेडी है, इसको 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट देंगे। अब नेक्स्ट स्टेप में मैंने जो आलूओं को भिगो दिया था, भिगोने के बाद अब मैं इसको निकाली हूँ एक टॉवल के ऊपर। इसको इस तरह से डालेंगे और थोड़ा सा हमने आलूओं को सुखाना है, इसमें बिल्कुल भी पानी मौजूद नहीं होना चाहिए। तो देखें इस तरह के टॉवल के ऊपर डाल लेने के बाद हमने इसको अच्छे से सुखाने के लिए रख दिया है। जब तक ये अच्छे से सूखते हैं, आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। नेक्स्ट स्टेप में हम बनाएंगे कैरी की मज़ेदार सी चटनी। चटनी बनाने के लिए मैंने एक बंच पूरा ले लिया था हरे धनिए का। हरे धनिए की डंडियाँ भी मैंने ली हैं और ये मोटी वाली हरी मिर्चें ली हैं, जिससे ये टेस्ट में बहुत ही अच्छी चटनी बनेगी। साथ ही चंद पत्ते मैंने लिए हैं हरे धनिए के साथ पुदीने के। पुदीने की ज़्यादा क्वांटिटी नहीं लेनी है, वरना तो काली चटनी बनती है। अब साथ ही हम डाल देंगे इसमें थोड़ी सी खट्टी वाली कैरी, और कैरी मैं डाल रही हूँ दो तरह की, ये मेरे पास ऑलरेडी रखी हुई हैं और यहाँ जहाँ मैं रहती हूँ यहाँ तो पूरी साल ही कैरियाँ आती हैं। तो मैंने जो है वो यहाँ पे दो तरह की कैरी ली है, थोड़ी सी मीठी वाली और थोड़ी सी खट्टी वाली। और जिनके यहाँ कैरियाँ नहीं आ रही हों तो वो इमली डाल सकते हैं इसका सब्सटीट्यूट। अब डालेंगे हम इसके अंदर नमक हस्ब ज़रूरत। अब नमक के साथ ही हम इसमें काला नमक भी शामिल करेंगे, जिससे इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो ये मैंने वन फोर टी स्पून शामिल किया है। ज़ीरा पाउडर डाला है मैंने भुना हुआ पिसा हुआ, जो कि डाला है वन टीस्पून। ये मेरे पास बेसन वाले सेव हैं, ये मैं डाली हूँ, इससे थिकनेस आ जाएगी। और साथ ही मैंने डाल दिया है चाट मसाला तकरीबन हाफ़ टी स्पून। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा लहसुन भी शामिल कर सकते हैं। तो मैंने थोड़ी सा पानी के साथ और थोड़ा सा लहसुन डाल के ना इसको पीस लिया है। बड़ी ही मज़ेदार ये चटनी बनती है। आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं महीने भर के लिए फ्रिज में, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो लीजिए ये मज़ेदार सी चटनी बनके तैयार है, जिनको तरह तरह के स्नैक्स के साथ सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे आलू जो हैं उनको मैंने अच्छी तरीके से पैड ड्राई कर लिया है और इसमें बिल्कुल भी पानी मौजूद नहीं है, ड्राई हो चुका है ये। अब हम डालेंगे एक एक करके आलू के स्लाइसेस को इस बैटर के अंदर। तो मैंने इस बैटर के अंदर जो पानी का इस्तेमाल किया है वो किया है तकरीबन थ्री फोर कप, और बैटर बिल्कुल हमारा बिल्कुल परफेक्ट रेडी हुआ है। तो देखें जितना एक्सेस गिर रहा है उसको गिरने दीजिए और जितना इस पर चिपक रहा है उसको चिपकने दीजिए। यहाँ पे हमारा अच्छे से तेल गरम है, जिसके अंदर एक एक करके हम पकौड़ों को डालेंगे और जैसे जैसे पकौड़ों को आप डालते जाएंगे नहीं खुद ही ऊपर होते जाएंगे और ये फूलते चले जाएंगे। तो आलू को फ्राई करते वक्त आपने टेम्परेचर ऑयल का बिल्कुल परफेक्ट रखना है। अगर थोड़ा सा अभी ठंडा होगा तो पकौड़े बिल्कुल फूलेंगे नहीं। तो देखें खूबसूरत सी शक्ल में हमारे ये पकौड़े फूलते जा रहे हैं और देखें अलट पलट करते हुए हम इनको करते जा रहे हैं फ्राई। तो देखिए निहायत ही खूबसूरत कलर में ये हमारे क्रिस्पी से पकौड़े बनके तैयार हो चुके हैं और इनको हम निकाल लेते हैं और इसी तरह से बाकी के तमाम बैचेस को भी फ्राई कर लेंगे और निकालते चले जाएंगे। तो इस रेसिपी को आप लोगों ने मेरी कहाँ कहाँ से वॉच किया अपने प्रेफरेंस ज़रूर दीजिए कमेंट सेक्शन में। तो इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला डालिए और चटनी के साथ आप सर्व कीजिए, निहायत ही लजीज लगते हैं। रेसिपी अगर अच्छी लगी तो उसको लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। मज़ीद रेसिपीज जाने के लिए चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब। नेक्स्ट रेसिपी वीडियो तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।